हेलो दोस्तों, welcome to my YouTube channel. दोस्तों आज हम जिस वर्ड के बारे में बात करने वाले हैं वो है Ego. Ego का अर्थ और विभिन्न प्रकार हम इस video में जानेंगे और इसके विभिन्न मीनिंग्स एंड टाइप्स भी हम इस video में जानेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं इस video को। तो सबसे पहले शुरू करते हैं how to pronounce ego. Ego को कैसे बोलें और बोलने का सही तरीका क्या होता है। तो इसे बोला जाता है, जैसे आप हिंदी में देखिए लिखा हुआ है Ego, इसे बोला जाता है Ego, E जी ओ Ego. अब इसका मतलब क्या होते हैं, मीनिंग्स क्या होते हैं। Ego का मीनिंग्स होते हैं अहंकार, अहमवाद, मैं, आपा और अहम। इसका मुख्य मीनिंग जो होता है, प्रमुख अर्थ होता है, मेन मीनिंग होता है Ego का अहंकार। अब इसके एग्जाम्पल हैं जैसे her ego prevents her from admitting her mistakes, उसका अहंकार उसे अपनी गलतियों को मानने से रोकता है। तो उसका अहंकार उसको अपनी गलतियों से मानने से रोकता है, तो इसलिए लिखा हुआ है her ego prevents her from admitting her mistakes. अब इसका अल्टरनेटिव या दूसरा मीनिंग क्या होता है, वो होता है सेल्फ एस्टीम। Ego का दूसरा मतलब होता है व्यक्ति का आत्मसम्मान या स्वाभिमान। स्वाभिमान या आत्मसम्मान को भी हम Ego कहते हैं। जैसे एग्जाम्पल है, उसका आत्मसम्मान उसकी सफलता का कारण है। His self esteem is the reason for his success. अब इसका एक अन्य अर्थ होता है, वो होता है arrogance. Other examples of ego, arrogance. Arrogance को भी हम अहंकार कहते हैं। जैसे एग्जाम्पल है, उसका अहंकार उसके साथ रहता है। His arrogance stays with him. Arrogance एक सिमिलर वर्ड है Ego का। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों आप Ego का मतलब समझ गए होंगे। Ego का मेनली मतलब होता है अहंकार या स्वाभिमान होना, या एक, एक घमंड भी कह सकते हैं उसको, उस तरीके से हम उसे Ego कहते हैं। तो दोस्तों अगर मतलब समझ आ गया हो तो video को लाइक ज़रूर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें इसी तरह के वर्ड मीनिंग जानने के लिए।